दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे कि आप अपने oneplus mobile में फ़ोटो या वीडियो हाइड कैसे कर सकते हो। तो अगर आप अपने फ़ोटोज़ या वीडियो को हाइड करना चाहते हो तो कैसे करोगे, चलिए दोस्तों ये video में देख लेते हैं। और दोस्तों, अगर आपको ये video पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए फिर video को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आप ओपन करेंगे सबसे पहले फाइल मैनेजर को। उसके बाद में आप यहाँ पे नीचे आएँगे, यहाँ पे आपको लॉक बॉक्स का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे लॉक बॉक्स पे टच कर देना। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक पिन सेट कर लेना है। तो चलिए जैसे कि मैं यहाँ पे वन वन टू सेट कर लेता हूँ थ्री, ओके। तो मैंने पिन डाला, जो पिन आप पहले डाले होंगे सिक्स डिजिट का, उस पिन को आप दोबारा डालेंगे। तो मैंने one one two two three three डाला था, उसके बाद में मैं कंफर्म कर दूंगा। तो आप अपने हिसाब से कठिन सा कोई भी पिन आप यहाँ पे सिक्स डिजिट का बना लेना, आपके सामने ये लॉक बॉक्स ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप अपने फोटो को यहाँ पे हाइड करके रख सकते हो और यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे क्लिक करके आप चाहो तो न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हो एंड इसमें फोल्डर आ जाएगा एंड उस फोल्डर के अंदर अपने फोटो या वीडियो को हाइड कर सकते हो। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके सिक्योरिटी पे क्लिक करके अगर आप फिंगरप्रिंट यहाँ पे लगाना चाहो अपना तो फिंगरप्रिंट को ऑन कर देना, तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी एक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आप कभी पिन चेंज करना चाहो तो चेंज पिन पर क्लिक करके पिन भी चेंज कर सकते हो। तो फाइनली चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे अब आप यहाँ पे अपने फोटो को हाइड करोगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आप अपने फोटो वीडियो को कैसे हाइड करोगे ये देख लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे सबसे पहले बैक आएंगे। जैसे कि यहाँ पे इमेज एंड वीडियोज का फोल्डर है, जैसे कि हमें photo hide करना है तो मैं इमेज पे क्लिक करूंगा, एल्बम पे आके सबसे नीचे आऊंगा और आप अपने फोल्डर में आ जाइएगा जिनमें आपके फोटो हैं, जिन फोटो को आप हाइड करना चाहते हो। जैसे कि ये फोटो है, हमें इनमें से कुछ photo hide करना है तो इसके लिए हम एक फोटो पे ऐसे दबाए रखेंगे। फिर उसके बाद में हमें जितने भी अपने फोटो को वीडियो को हाइड करना है उनको हम सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि ये है, इसे हाइड करना है, एक ये फोटो है एंड एक ये है। तो मेरे को इन तीन फोटो को हाइड करना है तो मैंने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद में आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिर नीचे की साइड में आपको मूव टू लॉक बॉक्स का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे मूव टू लॉक बॉक्स पे क्लिक करेंगे, सक्सेसफुली फोटो यहाँ से हाइड हो जाएंगे। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो वो फोटो यहाँ से हट चुके हैं। अभी हम बैक आएंगे और यहाँ पे हम आएंगे लॉक बॉक्स के अंदर, अपना लॉक इंटर करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वो ये रहे वो तीनों फोटो जिन फोटो को हमने हाइड करा था। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पे हाइड कर सकते हो। अभी मैं यहाँ पे बैक आता हूँ। इसी तरीके से आप वीडियो, ऑडियो या किसी भी फाइल को हाइड करना चाहते हो तो सिलेक्ट करना, वो हाइड हो जाएगा। या फिर अगर मैं स्टोरेज के अंदर यहाँ पे यहाँ से फाइल मैनेजर से फोटो या वीडियो को हाइड करना चाहता हूँ तो सेम उसी तरीके से कर सकता हूँ। जैसे कि यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर के अंदर ये वीडियो है, इसे हमें हाइड करना है तो सेम उसी तरीके से मैं इसको सिलेक्ट करूंगा, थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे मूव टू यहाँ पे लॉक बॉक्स पे क्लिक कर दूंगा और बैक आऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों वो जो वीडियो है हाइड हो चुका है। मैं आपको चेक कराता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि वो वीडियो यहाँ पे आ चुका है।
और दोस्तों अगर आपको कभी अपने फोटोज या वीडियोज को अनहाइड करना होगा तो कैसे करोगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जब भी हमें अनहाइड करना होगा तो ऐसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हमें इस फोटो को, सिर्फ इस ही फोटो को हमें अनहाइड करना है तो मैं इसको ऐसे सेलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद मैं थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिर हम यहाँ पे मूव आउट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करके हम यहाँ पे मूव पे टच कर देंगे तो यहाँ पे वो फोटो आ जाएगा। अगर हम किसी फोल्डर के अंदर लाना चाहते हैं तो उस फोल्डर को सिलेक्ट करके मूव कर देंगे। जैसे कि मेरे को बाहर ही करना है तो मैं जस्ट मूव पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये फोटो अनहाइड हो चुका है यहाँ पे। तो इस तरीके से गाइज आपको जब भी अपने फोटोज या वीडियोज को अनहाइड करना होगा तो आसानी से आप अनहाइड भी कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अपने oneplus के मोबाइल में फोटोज वीडियोज को हाइड कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आई हो तो लाइक कर देना, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों आज की इस video को यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।